उसी सौधाइन के घर के आंगन में दो बड़े से बबूल के पेड़ थे जिसे देखने से ऐसा लगता था जैसे वो दोनों बबूल के पेड़ एक दूसरे को सहरा दे रहे हो उसे बबूल के पेड़ का काटा सभी गर्वती महिलाओं के पैर में गड़ा था और उनका गर्व पाथ हो गया था डायंती का एक गहरी सास अपने सीने के भीतर भरती है और फिर बोल पड़ती है मुझे और निशाच को ये तो पता चल गया था कि वो व्रिशन कंटक्टोना उसी सौधाईन ने किया था अपने पती भक्षानर के साथ मिलकर पर ये सब उन दोनों ने क्यों किया था क्या वज़ती इतनी सारी ओर्टों का गर्व पात कराने की ये हमें पता नहीं चला था हमारे पास इतना वक्त भी नहीं था कि ये सब पता लगा पाए मेरे गर्व में भी चित्रा बेटी तुम थी और मुझे डर्ड था कि कहीं वो सौधाइन मेरा गर्व बात भी ना करा दे अपने जादू टोने से एक सौधाइन जब जादू टोना करती है तो एक डायन भी उस टोने को तोड नहीं पाती है उस सौधाइन के सामने टिक नहीं पाती है उन दोनों ने मिलकर कई सारे मासूम बच्चों की जान ली थी कई और तो की कोख को सुना किया था उनको मा बनने से रोका था और एक मा ना बनने का दर्द क्या होता है मैं अच्छे से समझ सकती हो मैंने और निशाच ने सोच लिया था कि हम उन दोनों को उनके इस पाप की सजा दिला करी रहेंगे पर हम जानते थे कि हम सब के सामने कुछ नहीं कर सकते क्योंकि वहां पर इंसान भी रहा करते हैं अगर उन्हें पता चल गया कि मैं एक डायन हूँ और निशाच पिशाच है तो हमारा जीना भी वहां पर मुश्किल हो जाएगा इसलिए मैंने और निशाच ने उन दोनों का तो कुछ नहीं किया पर ये बात गाउं में पहला दी और गाउं में बात हवा से भी तेज पहलती है गाउंवालों क पात हुआ था जब उनसे पूछा गया कि क्या गर्भावस्ता के दौरान उनके पैर में कोई काटा गड़ा था तो सभी का यहीं कहना था कि हां गड़ा था वो भी बबूल के पेड़ का फिर क्या था गाउंवालों के अंदर बदला लेने की आग भड़क उठी उनका खून कि उसके पती को भी उसके बच्चे तक को भी आखिर उसे भी तो पता चले बच्चा खोने का गम क्या होता है जहां एक तरफ गाउंवाले हाथों में मशाल लेकर उस औरत के घर को जलाने के लिए निकल पड़े थे वहीं दूसरी तरफ उस सौधाइन के घर में कुछ औरी चल रहा था वो एक टोने से भी बड़ी साजिश रशनी की तैयारी कर रही थी अपने पती भक्षानर के साथ मिलकर इतना केकर डायंतिका चुप हो जाती है उस पल को याद करके डायंतिका का दिल जोरों से धड़कने लग गया था हाथ पैर भी कपकपाने लग गये थे डा कुछ लिया था चाहे कुछ भी हो जाए हम घर के बाहर नहीं जाएंगे हम नहीं चाहते कुछ ऐसा हो जाए जिससे गाउंवालों को हम पर भी शक हो और वो हमें भी निकाल दे पर उस रात कुछ ऐसा हुआ कि जिस गाउं में हम गाउंवालों के साथ रहना चाते थे वो गा आवाजे आ रही थी ऐसी आवाजे जो मेरे कानों को चुप रही थी जब मैंने ये बात निशाच को बताई तो निशाच को भी ये लगने लग गया कि हमें देखना चाहिए कि आखिर उस सौधाइन के घर के अंदर चल क्या रहा है एक डायन अपनी शक्तियों से दूर तक का स सुन सकती है तो एक पिशाच अपनी शक्तियों से दूर तक का देख सकता है निशाच और मैंने अपनी शक्ति का प्रयोग करके उस सौधाइन के घर के अंदर चल क्या रहा है ये देखने लगे इतना कहती डायनतिका के आखों के सामने वो पल गुजरने लग जाता है जब अपनी घर के अंदर बैट कर खिर्की से ये दीख रही थी कि उस सौधाइन के घर में चल क्या रहा है रात का वक्त था और वो सौधाइन अपने घर में फर्ष पर पालती मार कर बैठी हुई थी उस सौधाइन ने काली साड़ी पहन कर रखी हुई थी माथे पर बड़ा सा तीका लगाया हुआ था मांग में सिंदूर और गले में सोने का लॉकिट उसके गले में जो सोने का लॉकिट था उसके अंदर कुलहाडी बनी हुई थी जो कि भक्षानर वल्श की एक निशानी थी उस औरत की गोद में उसका बच्चा था जिसके माथे पर वो भबूत लगा उस औरत के सामने ही उसका पती भक्षानर बैठा हुआ था वो भी अर्द नग्न अवस्था में उस भक्षानर में अपनी आखों में काजर लगाया हुआ था और जिस तरह वो ऑरत अपने बच्चे के माथे पर भबूत लगा रही थी वैसी ये भबूत उस भबूत उस भक् प्रशान था जो रूम नंबर 666 के अंदर बना हुआ था इस वर्ष पर जो आंग बनी हुई थी उसके अंदर कई सारे बबूल के काटे रखे हुए थे हर काटे के ऊपर खून सना हुआ था पर हर खून कुछ अलग था कोई गाड़ी रंका तो कोई हलके तो कोई फीका लाल ज जैसे ही सौधाइन अपने बच्चे के माथे पर भभूत लगा लेती है वो अपना नाखून फर्ष पर से उठाने लग जाती है उस सौधाइन का जो पेट था उसके पेट पर कई सारे काटे चुपनी के निशान थे जैसे उसने अपने पेट में काटों को चुप हो या हो बूल पड़ता है बिल्कुल नहीं रेवती सद्यों से हम भक्षानिर इंतजारी तो कर रहे हैं पर अब बिल्कुल इंतजार नहीं करना है हमें हमारे पूर्वच का सपना पूरा करना है ब्रह्मान पर राज करने का सपना और वो तभी होगा जब मुझे शक्तिया प्राप् जाती है उसके और निशाच के समझ नहीं आ रहा था कि कोई इतना बड़ा दरिंदा कैसे हो सकता है कि शक्तिया पाने के लिए अपने बच्चे को मारने के लिए तयार हो जाए उसकी बली चड़ाने के लिए राजी हो फिर बाद में डायंतिका को एहसास होता है कि वो वेदान से बोल पड़ती है पर हम ऐसे कैसे बच्चे को मार सकते हैं वेदान तुरंद पलट कर रेवती से कहता है यह हम पहली बार कर रहे हैं क्या जो तुम इतना खबरा रही हो बोलो मत इससे पहले पर तुमने कई बच्चों को मारा है वो भी उनकी मा की कोक में ही पितांत रेवती पर दबाव बनाते हुए कहता है, अपना बच्चा है तो क्या हुआ, भूलो मत इसके अंदर ही वो शक्तिया है जो मुझे चाहिए, इतना बड़ा शड्यंत रिसी दिन के लिए तो रचा गया था, याद करो जब तुम मुझसे शादी कर रही थी, उस वक्त था उतना शक्तिशाली नहीं था कि ब्रह्मान पर राज कर सको, पर तुम ने कहा था कि तुम मुझे ताकतवर बना सकती हो व्रिशन कंटक्ट होने से, जैसे विदान्त ये बात बोलता है, उस रेवती की आँखों में वो जहलकिया दिखने लग जाती है, जो उसने व्रिश व्रिशन कंटक्ट होने की मदद से, व्रिशन कंटक्ट होना करने के लिए सबसे पहले वो रेवती उसके घर के आंगर में लगे, बबूल की पेड में से बबूल का काटा तोड़ती थी, मंत्र पढ़कर उस काटे को शक्तिशाली करती थी, और फिर उस काटे को ऐसी जगह पर रखती थी जहांसे का अर्वती और ठुद के पैर कूं आकर मंत्र पढ़ कर उस खूण से सने में जिपालिया कर्दी नो साल तक रेंपटी यहीं करते रही अपनी यहीं कोग को दूसरे के बच्चों को मार कर ताक वरसे रही दूसरी औरतों के बच्चों को उनके गर्भ में मार कर पूरे नौ साल लगे थे रेवती को अपनी कोक को ताकतवर बनाने में और जब उसकी कोक शक्तिशाली हो गई तो वेदान्त ने उसकी कोक में अपना बीश डाल दिया और नौ महीने बाद ही उस बच्चे ने चन्म को बुचा सकता था क्योंकि रेवती ने सिर्फ इंसानी औरतों के गर्भ से अपनी कोक को शक्तिशाली नहीं बनाय था बल्कि कई डायनो चुडएलों शाकिनी से भी अपनी कोग को शक्तिशाली बनाया था जब ये पूरा द्रिश्य डायंतिका रेवती की आँखों में से दो इसकी शक्तियां यह काम तुम ही कर सकती हो उन थक गया हूँ यह इनसान बने का दिखावा करते कितने सालसे मैं किसे इंसान का आंग हस्त का दिखावा किए got अब थो मैं और जादा कमजोर हो क्या हूँ मुझे फिर से ताकतवर करदो बना तो तो मुझे फिर से शक्तिशादी, बना दो। इतना कहकर विदान्त भी एक उमीद के साथ रेवती की तरफ देखने लग जाता है। इतना क्या सोच रही है तो, जल्दी कर चढ़ा दे इसकी बली। रेवती की आखे आसों से भर गई थी। वो रोते हुवे कहती है। तो मुझे समान होते हैं और मेरे लिए मेरा ये बच्चा भी मेरी जान ही है। वेदान्त गुस्से के साथ कहता है, तो तू बदल रही है, मतलब तू इसकी बली नहीं देगी। अपने पती की बात नहीं मानेगी। रेवती कुछ जवाब नहीं देती है, वो अपने बच्चे को अपने सीने से लगा लेती है और उसके माते पर लगे भपूर को मिटाने लग जाती है। रेवती के इस व्यवहार ने वेदान्त को उसके सवाल का जवाब दे दिया था। वेदान्त गुस्से के साथ कहता है, तुझे क्या लगता है कि अगर तू इसकी बली नहीं चड़ाएगी तो मुझे इसकी शक्ती नहीं मिलेगी। मुझे पता था कि तू कभी भी पलट सकत है, इसलिए मैंने पहले ही सारी तयारी करके रख ली थी, इसकी बली चड़ानी के लिए मुझे तेरी नहीं बस तेरे नाखून की जरुरत है। उसके बाद इसके अंदर की सारी शक्तिया नाखून के अंदर जाएगी और उसके बाद वो नाखून से मेरे अंदर। इतना कह दोनों को वेदान्त से बचाने में. वेदान्त रीवती से उसका नाकून और बच्चा छीनने में लगाई हुआ था, कि तब ही उसे एक आहट सुनाई देती है. एक ऐसी आहट जिसे सुनकर वो रुप जाता है. वेदान्त खुद से बढ़ बढ़ाता है. ये कैसी आहट है?